नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's vlog पर। दोस्तों, मेरे गुलदावदी के जो प्लांट्स हैं अब कलियों से धीरे धीरे जो है इनके अंदर फूल बनना शुरू हो गए हैं। अलग अलग रंग के हैं यहाँ पर जितने भी प्लांट आपको लगे हुए दिखेंगे। कुछ में वाइट कलर के फ्लावर आएंगे, कुछ में येलो और रेड का एक कॉम्बिनेशन आता है, कुछ जो है डार्क मैरून कलर के आते हैं। ये लगभग जो है तीन से चार कलर मेरे पास थे ऑलरेडी। मैंने कुछ नए भी ऐड किए। यहाँ पर मुझे डर लग रहा था जब इसकी कलियाँ बनी हुई थी कि कहीं ये कोई मतलब मेरे पास जो है वही कलर ना निकले, लेकिन ये लाइट पर्पल सा बिल्कुल कलर है, बहुत ही प्यारा है। तो नेक्स्ट सीज़न जो है इसकी भी कटिंग्स ढेर सारे लगाऊंगा। और मैंने ये दो मिनिएचर जो लिए हैं, इसमें एक ये डार्क येलो कलर है और एक ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और प्यारा लगता है, बहुत ज़्यादा ही सुंदर है ये। और एक ये मैंने जो है देसी वाला येलो कलर लिया है। इतने सारे जो है क्रिसेंथेमम अभी मेरे garden के अंदर जो है कुछ ब्लूम्स कर रहे हैं और धीरे धीरे करके बाकी भी जो है वो ब्लूमिंग के लिए तैयार हो रहे हैं। आज की अपनी इस वीडियो में gerbera प्लांट की केयर टिप्स पर बात करूंगा। gerbera मैंने ये दो नए लिए हैं और ये दो मैंने छोटे छोटे बेबी प्लांट जो टिश्यू कल्चर विधि से लगाए गए थे वो मैंने लाकर लगाए थे। तो ये दो मेरे जो हैं ये तैयार हो रहे हैं। ये भी हाइब्रिड हैं और ये भी हाइब्रिड हैं। इसका एक देसी वाला भी आता है जिसकी फ्लावर्स की जो स्टिक होती हैं वो खूब लंबी लंबी होती हैं और वो खूब ज़्यादा बुशी भी हो जाता है। अगर आप ग्राउंड वगैरह पर लगाकर उसको जो है सेपरेट करते रहते हैं तो एक दिन जो है आपका पूरा gerbera garden तैयार हो सकता है। मेरी एक जो है सब्सक्राइबर हैं और ये कहें कि जो है छोटी बहन है, उनके पास gerbera का बहुत ही खूबसूरत garden है। उनके चैनल का नाम है ओमेन बिंग्स और वहाँ पर जो है उनके gerbera garden को आप लोग जाकर देख सकते हैं। फ़िलहाल जो है चलिए जो है वीडियो में आगे बढ़ते हैं और gerbera प्लांट की केयर टिप्स के ऊपर बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर बात करी जाए gerbera की तो बहुत सारी कलर वैरायटीज आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर मेरे पास जो है इसके अंदर देखिए रेड कलर के चार फ्लावर्स आ रखे हैं, ये पिंक कलर है और इसके अंदर अभी दो फ्लावर्स जो हैं वो खिलने वाले हैं। मैंने जो लगाए थे इनके अंदर भी अब कलियाँ बनना शुरू हो गई हैं। यहाँ नीचे से जो है ये देखिए अंदर कलियाँ बन रही हैं। वैसे तो ये पौधा जो है इसको सीड से बहुत ईजिली ग्रो किया जा सकता है। मैंने भी कुछ सीड्स लगाए हैं और वेट कर रहा हूँ कि कब उनके अंदर जो है वो जर्मिनेशन हो जाएगा। अगर आप इनके फ्लावर्स के अंदर सीड बनने के लिए जो है आप वेट करते हैं तो बहुत लंबा टाइम लग जाता है। कभी-कभी मैक्सिमम फ्लावर्स के अंदर सीड बनते ही नहीं या फिर बनते हैं तो हमको पता नहीं चल पाता है। कंटिन्यूसली नज़र रखनी पड़ेगी तब जाके आपको सीड्स जो हैं वो कलेक्ट कर पाएंगे। दूसरी चीज़ जो है, सीड्स अगर लगाना है तो सीड्स लगाने का जो सबसे बेस्ट टाइम है मेरे हिसाब से वो सितंबर के बाद का, यानी अक्टूबर के फर्स्ट वीक का है, और या फिर जो है आप फरवरी के लास्ट में लगाइए, क्योंकि ये एक परमानेंट प्लांट है और इसका जो बेस्ट ग्रोइंग सीज़न होता है ये यही दोनों होता है। फ्लावरिंग की बात करी जाए तो विंटर के अंदर बहुत हैवी ब्लूम करता है, मार्च तक खूब अच्छे से ब्लूमिंग चलती है, उसके बाद भी एक आधा करके फ्लावर्स जो है पूरे साल आते रहते हैं, आप इनकी अगर ढंग से केयर करते हैं। बात अगर सनलाइट की करी जाए तो ये ऐसा पौधा है जिसको आप अगर इनडायरेक्ट सनलाइट के अंदर भी रखते हैं तो वहाँ भी खूब अच्छा ग्रो करता है, फ्लावरिंग करता है। लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा इसको मिनिमम जो है वो दो तीन घंटे की सनलाइट मॉर्निंग की ज़रूर दीजिए, ऐसी जगह पर रखिए और उसके बाद आपका पौधा जो है पूरे दिन जो है वो ब्राइट लाइट पाता रहे। ऐसी लोकेशन इसके लिए अपने garden के अंदर निश्चित कीजिए। अगर ऐसी जगह पर आप इस पौधे को लगाएंगे तो पौधा खूब हेल्दी और अच्छा ग्रो करेगा। इसके अलावा बात अगर जो है आपके पौधे की सॉइल की करी जाए तो इसको जो है न्यूट्रल टू एसिडिक सॉइल जो है वो पसंद होती है। मतलब जो सॉइल का पीएच लेवल होना चाहिए वो या तो जो है सात तक होना चाहिए या फिर सात से कम होना चाहिए। मतलब जो है सॉइल हमारी जो है वो बे मतलब क्षारीय नहीं होनी चाहिए। अम्लीय मिट्टी ये पौधा जो है अम्लीय टू से जो है उदासीन मिट्टी जो है आपका ये पौधा पसंद करता है। इस वजह से जो है कोशिश ये कीजिए कि बहुत ज़्यादा जो है आप ऐसी चीज़ मत दीजिए कि इसकी सॉइल जो है वो क्षारीय बने। अगली चीज़ जो है आपके इस पौधे की वाटरिंग रिक्वायरमेंट की करी जाए तो वाटरिंग जो है आपको मिट्टी को चेक करके करनी है। जब भी आपका पौधा आपके आपको अपने पौधे की मिट्टी के अंदर मॉइस्चर कम लगे आप पानी ज़रूर दे दीजिए, क्योंकि होता क्या है कि ये पौधा जो है ओवर वाटरिंग से भी ख़राब होता है, रूट रॉट होकर, साथ ही साथ जो है आपका ये पौधा जो है लेस वाटरिंग की वजह से भी ख़राब होता है। इस पौधे के अंदर जो पत्तियां पीली होने का या फिर ब्लैक होकर सड़ने की जो समस्या देखी गई है वो मैक्सिमम जो है वाटरिंग और फंगल इन्फेक्शन से ही जुड़ी होती है। जब हम ज़्यादा पानी दे देते हैं तो ज़्यादा पानी की वजह से इसकी रूट्स गलने लगती हैं और रूट्स गलने की वजह से जो है पत्तियां एक एक करके गल के जो है ब्लैक होकर ख़राब होती हैं। पहले तो येलो होती हैं, फिर धीरे धीरे करके ब्लैक हो जाती हैं। तो वाटरिंग जो है हमको मिट्टी को चेक करके ही करनी है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है कि पानी कम भी नहीं होना चाहिए। जब हम बहुत दिनों तक पानी नहीं दे पाते हैं तो वहाँ पर भी जो पत्तियाँ जो हैं वो अपने आप को स्टेबल नहीं कर पाती हैं और धीरे धीरे करके ख़राब होने लगती हैं और एक टाइम ऐसा आता है पत्तियों की कमी की वजह से आपका पौधा भी जो है वो ख़राब होने लगता है। तो इस चीज़ का हमको ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगला जो फंगल इन्फेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ कि हमेशा इसकी पत्तियों के ऊपर मॉइस्चर जो है वो मेंटेन करने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि ये पत्तियाँ जो होती हैं ये बिल्कुल आपके जो है पालक वगैरह की जो पत्तियाँ होती हैं उससे थोड़ा मोटी होती हैं इनके ऊपर बहुत दिनों तक जब मॉइस्चर होल्ड करता है तो फंगल इन्फेक्शन अपने आप जो है पनपने लगते हैं। कोशिश ये कीजिए कि 15 से 20 दिन के अंतराल पर जो है आप इनके ऊपर लाइट फंगिसाइड का स्प्रे भी कर दीजिए। अगर फ्लावर्स आए हों तो आप पत्तियों पत्तियों पर कीजिए, बचाकर जो थोड़ा फ्लावर्स पर ज़्यादा ना पड़ने पाए। तो ये है इस प्लांट की पत्तियों के ख़राब होने के चांसेस। साथ ही साथ जो है आपके इस पौधे के के लिए अगर फर्टिलाइज़र की बात करी जाए तो फर्टिलाइज़र जो है आपका ये पौधा लिक्विड फर्टिलाइज़र बहुत ज़्यादा जो है पसंद करता है। आप सॉलिड फर्टिलाइज़र मंथ साल भर में एक बार सिर्फ दे दीजिए। कंपोस्ट आप जो है वर्मी कंपोस्ट या फिर काउडंग कंपोस्ट दोनों में से अगर कुछ भी दे देते हैं तो आपके इस पौधे के लिए वो काफ़ी हो जाता है। लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा लिक्विड फर्टिलाइज़र भी अपने इस पौधे को देते रहिए, जैसे काउडंग कंपोस्ट से तैयार लिक्विड फर्टिलाइज़र, सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र, किचन वेस्ट से तैयार लिक्विड फर्टिलाइज़र, बनाना पील का लिक्विड फर्टिलाइज़र। मतलब इसको अगर बात करी जाए, बहुत सारे प्लांट जो होते हैं वो फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र पसंद करते हैं, बहुत सारे प्लांट होते हैं जो पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र पसंद करते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से आपके इस पौधे को जो है पोटेशियम, फास्फोरस, नाइट्रोजन यानी हर तरीके के जो है आपके न्यूट्रिएंट्स का जो है एक बैलेंस लेवल जो है पसंद होता है। तो इस वजह से हम अगर इस तरीके से फर्टिलाइज़र देते हैं, जिनमें लिक्विड फर्टिलाइज़र्स की बात कर रहा हूँ, तो एक बैलेंस फॉर्म आपको इस आपके पौधे को सब कुछ मिल जाएगा। बस इतनी सारी चीज़ों का हमको ध्यान देना है gerbera के पौधे में। आपका भी gerbera का पौधा खूब अच्छे से ग्रो करेगा और खूब अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। कैसी लगी मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.